हम बात करते हैं अगेन, अब ध्यान दीजिएगा, अगर मैं GST की बात करता हूं तो सर GST को कैटेगराइज करा जाए तो GST हमारे दो चीजें हैं। एक GST लगता है विद इन स्टेट, जिसको हम बोलेंगे, जिसको हम बोलेंगे इंट्रा, है ना, जिसको बोलेंगे हम इंट्रा स्टेट। और यहाँ पे दो तरीके का GST कॉम्बिनेशन बैठ सकता है। एक हो सकता है एसजीएसटी और इसके साथ सीजीएसटी, या फिर हो सकता है यूटीजीएसटी और इसके साथ सीजीएसटी। ये कॉम्बिनेशन बैठ सकता है यहाँ पे अगर इंट्रा स्टेट हुआ तो। हाँ, इंटरनेशनल में आईजीएसटी लगेगा। अगर होता है ये आउट ऑफ स्टेट, हम इंटरनेशनल में भी उसे हम एक आउट ऑफ स्टेट ही कंसीडर कर लेते हैं। अगर हुआ आउट ऑफ स्टेट तो ऐसे सिचुएशन में सिर्फ लगने वाला है ओनली आईजीएसटी। ठीक है, यहां तक क्लियर है कि भैया हमारे GST का जंजाल कितना है, ये ये लगने वाला है, ऐसे ऐसे लगेगा। अगर यहाँ 18% रेट बोलूँ तो नो नो, यहाँ 18% रेट बोलूँ तो नो नो, और यहाँ 18% रेट बोलूँ तो सिंपल 18%, इससे ऊपर नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं इसी को लेके। जब कभी भी हम कुछ भी सामान सेल्स करेंगे या सेल्स की बात करते हैं, हमारे लिए तो अभी सेल्स ही है, या फिर मैं सिंपल बात कर देता हूं, जब कभी भी आपका कैश रिसीव होता है ना, हर चीजों पे नहीं, कुछ एक पॉइंट पे, जैसे रेंट रिसीव हो गया या अलग पॉइंट, जब कभी भी आप सेल्स करते हो यानी रिसीव कर रहे हो, तब हमेशा आपका सेल करने का मतलब क्या होता है? सेल करने का मतलब होता है सामान बेचना। सामान बेचने का मतलब आपके दुकान से सामान आउट होना। तो यहाँ पे जो GST लगता है दैट इज आउटपुट GST बोला जाएगा। कौन सा GST बोला जाएगा? आउटपुट। और इसके अंदर क्या होगा, जैसे आपका 100 रुपए का सामान है, आप बेचोगे, 10 रुपए का मान लेते हैं टैक्स ऐड किया, तो आपने जो सामान बेचा टोटल 110 का बेचा, किसको बेचा? किसी कस्टमर को 110 का बेचा, तो 100 रुपए तो आपके हो जाएंगे और 10 रुपए किसके हो जाएंगे?
तो यहाँ पे जो भी टैक्स का पैसा कलेक्ट आप करते हो ये पैसा आपको देना पड़ेगा गवर्नमेंट के को। तो इसलिए जो आउटपुट GST है इस पूरे एग्जाम्पल में वो कितने रुपए हैं, दस रुपए, और ये दस रुपए आपके लिए लाइबिलिटी माना जाएगा। क्या माना जाएगा? क्योंकि आपके पास सरकार का पैसा आया हुआ है और आपको सरकार को रिटर्न करना है ये पैसा। अगर आपने परचेज किया या आपने पेमेंट किया, हर किसी पेमेंट पे एप्लीकेबल नहीं होता ये, मैं अगेन कह रहा हूं, जैसे सैलरी दे रहे हैं तो ये अप्लाई नहीं होगा। अगर परचेज या पेमेंट किया तो आपने टैक्स ऑलरेडी पेड कर दिया, तो इसको बोला जाएगा इनपुट। तो परचेज करते टाइम पे आप टैक्स दोगे ना दुकानदार को, तो आपने भी सामान बेचा नहीं लेकिन टैक्स तो आपने पहले ही दे दिया है। तो ऐसे सिचुएशन में ये टैक्स का पैसा एडवांस में सरकार के पास होता है, तो ये हमारे बिजनेस के लिए एसेट माना जाएगा। और जो गवर्नमेंट को हम टैक्स पेमेंट करते हैं ना, जो गवर्नमेंट को जो टैक्स पेबल होता है वो क्या होता है सर? वो होता है output tax minus input. Suppose करो यहाँ दस आया और खरीदते टाइम पे मैंने सरकार को आठ रुपए पेमेंट कर दिया है, तो नेट में जो मुझे पेमेंट करना होगा ओनली दो रुपए गवर्नमेंट को पेमेंट करना होगा। इसको हम आउटपुट टैक्स या टैक्स लाइबिलिटी भी बोल देते हैं। यहां तक समझ में आया? यानी सर अगर मैं बात करूं टैक्स की तो टैक्स कितने टाइप के हो गए? GST तो है, लेकिन इसके अंदर सी GST, एस GST, उसमें भी पंगा आ गया इनपुट और आउटपुट। हमेशा याद रखना सेल्स करते टाइम पे क्या लगेगा आउटपुट, और परचेज करते टाइम पे क्या लगेगा इनपुट। ठीक है, चलिए सर, यानी सर अगर ये लाइबिलिटी है तो ये क्या होना चाहिए, और ये एसेट्स है तो ये क्या होना चाहिए। ठीक है, चलिए एक और जवाब दीजिएगा। जैसे मैंने कहा मैं एक जनरल एंट्री करने जा रहा हूं, मैंने गुड्स सोल्ड किया छह हजार एंड GST एटीन परसेंट। अब इस सवाल में आपको वैसे पता नहीं चल रहा कि भैया कहाँ है, सेंटर में है, स्टेट में, कुछ नहीं पता चल रहा, तो आप मान लो स्टेट के अंदर किया। ठीक है, तो अब यहाँ पे हमारी सिंपल एंट्री जो सेल्स की करते हैं ना, वो हम क्या करते हैं पता है, कैश अकाउंट डेबिट और टू सेल्स, सेल्स तो हमारा 6000 ही है। अब इसमें GST ऐड हो के मैं कस्टमर से लूँगा, तो अगर मैं देखा जाए तो 6000 में मैं कस्टमर से लूँगा CGST के नाम का, कितने रुपए लूँगा CGST नाम का, एक मतलब 9%, ये तो 6% है, 9% लूँगा CGST, आधा हो जाएगा ये रेट, तो 9% कितने होंगे 540, और प्लस SGST के लूँगा मैं 540, यानी टोटल आ जाएँगे मेरे पास 7080। क्यों 6000 है, तो ये भी तो जोड़ूँगा ना कैश में, तो ये देंगे ना कस्टमर 7080 देंगे ना कस्टमर पैसा, और 2 में आ जाएगा हमारा आउटपुट CGST और 2 आउटपुट 540। ये कैलकुलेशन थोड़ा नीचे ले जाते हैं, ये जर्नल एंट्री है, ये देखिए। और जिनको जर्नल एंट्री मान लेते हैं कि क्लियर नहीं है स्टार्टिंग में, सपोज जर्नल एंट्री उन्होंने नहीं करा हुआ, और जो बच्चे साइंस वगैरह के होते हैं ऑनलाइन में, तो उनको पहले 11वीं की जर्नल एंट्री करनी पड़ेगी, तब जाके उनको, अ, सॉर्ट आउट होगा। मैं कंटेंट में 11th वाले भी कुछ जर्नल एंट्री डलवा दूँगा, बेसिक्स वाले जिनका बेसिक स्ट्रांग नहीं है। लेकिन यही चीज अगर मैं बोलूं कि गुड्स रिटर्न 600 रुपए, अब रिटर्न हो गया। जब ये रिटर्न हुआ तो सेल्स के टाइम पे हमने GST को क्रेडिट किया था, और कौन सा GST क्रेडिट किया था, आउटपुट GST। लेकिन जब गुड्स रिटर्न होता है ना तो GST आपकी वापसी कर दिया, तो सरकार को देना अब आपको टैक्स लाइबिलिटी नहीं है, तो आपका जो आउटपुट GST है उस टाइम पे डेबिट हो जाएगा, इस बात का ध्यान रखना है। तो इस टाइम पे एंट्री क्या होगा आपका, sales return account debit, general entry तो आपको पता ही है, और टू जिससे रिटर्न हुआ है दैट इज आपका मोहन है, तो मोहन। अब भैया रिटर्न जो हमने किया है सामान, वो सामान हमने रिटर्न किया है कितने का, 600 रुपए का, तो यहाँ पे तो 600 आ जाएगा। लेकिन आउटपुट CGST 54, और आउटपुट एस GST वो भी 54, यही होगा ना। टोटल देखा जाए तो 700। अब मेरा बस ये समझाने का पर्पस था कि जब हम नॉर्मल चलते हैं तो उसका नेचर वही रहता है, जब गुड्स रिटर्न हो जाता है तो उसका चेंज हो जाता है। आप कहोगे ना कि सर आउटपुट GST जो है वो क्रेडिट होता है, तो बिल्कुल सही है नॉर्मल केस में, लेकिन रिटर्न के केस में ये क्या हो जाता है, डेबिट, रिवर्स करना पड़ता है। हम्म, कर तो दिया, पहले आपका 540 था, अब 54 ले रहा हूँ जित नहीं, रेट वही रहेगा, जिस रेट का आपने कस्टमर से लिया है उसी रेट पे उसको वापस करोगे। नहीं तो आप, मैं आपको वापसी करूँगा तो आप बोलोगे नहीं कि पहले तो आपने टैक्स के नाम पे मेरे से ज्यादा पैसे लिए थे, अब टैक्स के नाम पे आप कम दे रहे हो मेरे वापसी। कस्टमर भी तो यही चाहेगा ना कि जितने का हमने सामान खरीदा था जब वापसी करूँ तो उतने ही पैसे वापसी मिले हमें। ठीक है, अगर मैं बात करूँ परचेज का, आप सिंपल जनरल एंट्री बताना, मैं कहूँ goods purchase from Mohan rupees 10,000 and IGST 5%। अब जनरल एंट्री क्या होगा इसका? देखो 10,000 का सामान है, इसके ऊपर IGST ऐड हो जाएगा, दैट इज 5% कितने होंगे, और ये आ जाएगा 10,000। और सामान मोहन को बेचा है तो उधार बेचा है तो एंट्री हो जाएगा परचेज अकाउंट डेबिट। अब परचेज अकाउंट डेबिट में कितने का सामान खरीदा है सर? 10,000 का। और यहाँ पे जो ये GST होगा परचेज करते टाइम पे, अभी देखो बताया था, परचेज करते टाइम पे कौन सा होगा, और इनपुट एसेट्स होता है तो दैट इज क्या होगा, डेबिट। तो यहाँ आ जाएगा इनपुट IGST account debit. अब 5% यानी 500, और सारा का सारा पैसा हमें लेना है मोहन से, और कितने लेने हैं मोहन से, 10,500। बीइंग वगैरह ज़्यादा जरूरी नहीं, मैं समझा रहा हूँ सिर्फ आपको।
सेम अगर मैं कह दूं यहाँ पे goods return to Mohan rupees एक हजार, अगर मैं कह दूं, तो अब यहाँ पे क्या होगा, रेट जो है, अगर मैंने नहीं दिया रेट तो आप समझ जाना यही रेट वाला वापस होगा। आपको रेट ना बताए तो आपको क्वेश्चन में पता कर लेना चाहिए भैया जितने के रेट पे खरीदा था उतने रेट पे ही वापसी हुआ होगा। तो मैंने रेट नहीं दिया, तो सपोज करो अब परचेज रिटर्न है तो क्रेडिट होगा। एंट्री क्या होता है परचेज रिटर्न का, Mohan debit to purchase return. अब देखो इनपुट ना यहाँ पे क्रेडिट हो रहा है, यहाँ पे इनपुट क्या हो गया, क्रेडिट हो गया, और यहाँ पे आएगा एक हजार और पाँच परसेंट पचास और यहाँ एक हजार पचास। ये देखिए, यानी कहने का मतलब है कि जो GST है वो GST आपका इनपुट और आउटपुट, एक नॉर्मल केस में तो पता है कि इनपुट एसेट से डेबिट होगा, लेकिन अदर केस में जरूरी नहीं है कि ये डेबिट ही हो, ये क्या हो सकता है हमारा क्रेडिट भी हो सकता है आपके सामने एग्जांपल। ठीक है, मैंने कहा अब आपने बताना है, मैंने कहा रेंट पेड एक हजार एंड GST ट्वेल्व परसेंट। अब इसकी जनरल एंट्री क्या होगी, रेंट अकाउंट डेबिट और टू कैश। ये तो नॉर्मल एंट्री हमें पता है, रेंट अकाउंट डेबिट। अब GST इसमें सबसे पहले आपको पता करना होगा कि भैया इनपुट लगेगा कि आउटपुट लगेगा। आपको ध्यान रखना है ये बातें कि आप पेमेंट कर रहे हो या रिसीव कर रहे हो, तो पेमेंट में कौन सा लगेगा और इनपुट है तो क्या होगा, डेबिट होगा। इसलिए मैंने वहां पे लिखा था, तो यानी यहाँ पे लग जाएगा। मैं कह देता हूँ सपोज करो थोड़ा कम लेंदी करने के लिए इसको IGST कर देता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ लिखूंगा इनपुट IG अकाउंट डेबिट, कितने रुपए हो जाएगा रेंट पे, आपका हजार रुपए का रेंट था जी, एक सौ बीस और टोटल ये यानी ये आपको तभी पता चलेगा जब पूरा कॉन्सेप्ट याद हो कि भैया इस पे इनपुट लगना चाहिए या आउटपुट, क्वेश्चन नहीं बोलेगा आपको कभी भी, समझ रहे हो। अगर मैंने कहा कैश रिसीव फ्रॉम कैश रिसीव, या चलिए ये बन नहीं रहा, आपको नॉर्मल पता तो चल गया ना कब क्या लगना है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है पॉइंट सारा, कोई दिक्कत इसमें? यानी अगर मैं फिर से एक बार रिपीट करूँ स्टार्टिंग से, जो GST को हम बड़े ध्यान से और स्टार्टिंग से ही कर रहे हैं कि सर GST के अंदर दो पॉइंट हैं। पहला पॉइंट होता है डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स। ये टैक्स क्यों आया? तो क्योंकि गवर्नमेंट को आपको जो बेनिफिट देना होता है, रोड, स्ट्रीट, पार्क, ये सारी चीज़ों पे जो खर्च होता है वो यही टैक्स से लेता है। जो हमारा डायरेक्ट टैक्स है उसका एक और नाम है इनकम टैक्स, और इनकम टैक्स और चाहे डायरेक्ट टैक्स बोल लो, अगर गवर्नमेंट और पर्सन के बीच में डायरेक्ट कनेक्शन होता है पेमेंट से तो डायरेक्ट टैक्स है, और ये सीधा पैसा किसको जाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट को। दूसरा होता है इनडायरेक्ट टैक्स, जिसके नाम इतने सारे हैं, जिसके दुकानदार आपसे टैक्स लेके गवर्नमेंट को देता है, और ये सारे के सारे क्या है हमारे इनडायरेक्ट टैक्स। इन्हीं टैक्स को मर्ज करके एक नाम दे दिया गया, that is goods and services tax, जो कि क्या था, GST का नाम लिया। सर GST का हिस्ट्री 1954 का है, 160 कंट्री में है ये ऑलरेडी पहले से। इंडिया में सबसे पहले अटल बिहारी वाजपेयी ने 2000 में बोला कि GST आना चाहिए और एक काउंसिल का इन्होंने गठन कर दिया, कमेटी का। और 2004 में जो कमेटी बनाया था केलकर टास्क फोर्स, उन्होंने अपना रिपोर्ट सबमिट कर दिया। 2006 में पी चिदम्बरम ने कहा कि भैया GST 2010 तक आ जाना चाहिए, लेकिन 2010 तक GST तो आया नहीं। तो इसके बाद 2014 में जब गवर्नमेंट आई तो उन्होंने कहा कि भैया अमेंडमेंट कर दिया है, GST आ जाना चाहिए, लेकिन ये लोकसभा में तो पास हो गया बिल, राज्यसभा में रुक गया। फिर 2015 में भी राज्यसभा में पास करवा लिया गया इस बिल को। इसके बाद 2016 में राज्यसभा में जब बिल पास हुआ तो उसमें अमेंडमेंट आया 101 कॉन्स्टिट्यूशन में और एक GST काउंसिल बना दिया गया कि भैया जो भी फैसले लोगे तुम्हें एक अलग बॉडी बना दिया गया। मार्च 2017 में फैसला हुआ कि GST को चार भाग में बांट देंगे और जो कि अलग-अलग होगा। कहा गया कि कंपनसेशन बिल होगा एक तो, जैसे कि मैंने कहा कि अगर आपके कम पैसे पड़ रहे हैं तो हम कंपनसेट करेंगे, तो दैट इज कंपनसेशन बिल।
फोर सेंट्रल GST आपका लेजिस्लेट वर पास इन लोकसभा, और चार कौन कौन से बने आपका C GST, S GST, I GST, इन सबको अलग अलग नाम देके एक जुलाई को इसको क्या कर दिया गया पास। जैसे कि ये सारा का सारा आप देख सकते हो यहाँ पे नाम। कहता है GST council recommended CGST, SGST, IGST और यूटीजीएसटी। कितने हो गए टोटल? चार। इनको चार जो सेंट्रल टैक्सेस थे इनको बना के पास कर दिया गया। एक जुलाई को पूरे हिंदुस्तान में अप्लाई हुआ था, लेकिन जम्मू एंड कश्मीर में एक जुलाई को अप्लाई नहीं हुआ था। जम्मू एंड कश्मीर में सात जुलाई से अप्लाई हुआ था। आगे देखा जाए तो GST के अंदर जब रेट होता है तो दो लोगों में बढ़ जाता है, एक सेंटर के पास बढ़ जाता है और एक किसके पास बढ़ जाता है, स्टेट के पास, और ये दोनों आधा आधा कर लेते हैं, इनकी सहमति बन गई थी। इंडिया के अंदर स्टेट सीएम है और जो यूनियन टेरिटरी है उसके अंदर गवर्नर गवर्न करता है। तो यहाँ पे एक और GST आ गया, that is UT GST. अगर हम बात करें यहाँ पे किसकी, अगर हम बात करते हैं GST का, तो स्टेट के अंदर लगेगा सीजीएसटी और एसजीएसटी, और यूनियन टेरिटरी में लगेगा यूटीजीएसटी और सीजीएसटी, और अदर स्टेट में जब हम सामान बेचेंगे तो वहां पे लगने वाला है आईजीएसटी। इसके बाद बात हमने करा था यहाँ पे जो ये देख रहे हो इंपैक्ट के टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं लग रहा है, तो इसको बोलते हैं कैस्केडिंग इफेक्ट, इसको बोलते हैं हम कैस्केडिंग इफेक्ट। इसके बाद देखा जाए तो टर्नओवर के बेसिस पे 40 लाख और 20 लाख नॉर्मल स्टेट के अंदर और हिली एरिया में वो 20 और 10 हो गया, लेकिन आईजीएसटी कितने का भी करो आपको देना ही देना पड़ेगा। GST को पार्ट कर दिया जाए तो सर विद इन स्टेट होता है और आउट ऑफ स्टेट होता है। विद इन स्टेट को हम इंट्रा स्टेट कहेंगे, आउट ऑफ स्टेट को क्या कहेंगे हम, inter state. Sir within state में दो सर्कमस्टांसेस बन सकता है, हो सकता है कि यूनियन टेरिटरी की बात हो रहा है और हो सकता है नॉर्मल स्टेट की बात हो रहा है। तो यहाँ पे दो प्रकार के टैक्स और आउट ऑफ स्टेट में single tax that is IGST. इसके बाद देखा गया कि जब कभी भी सेल्स करोगे या पैसे रिसीव करोगे, मैं जनरली पैसे रिसीव वाले को मैं लेके चल रहा हूं ताकि आपको आइडिया लग जाए समझने में, तो वहां पे आउटपुट लगेगा और आउटपुट हमारे लिए लाइबिलिटी क्रेडिट हो जाएगा, और जब परचेज करेंगे या पेमेंट करेंगे तो इनपुट एसेट्स हो जाएगा। यहाँ पे गुड्स हमने सोल्ड कर दिया, that is इसकी जर्नल एंट्री, और रिटर्न हो गया तो इसकी जर्नल एंट्री, और सेम ऐसे यहाँ पे गुड्स परचेज किया उसकी जर्नल एंट्री रिटर्न। अब सपोज करो कि मैं सिंपल सी बात करता हूं कि यानी जब जब आपका परचेज कम होगा, जैसे कि मान लेते हैं मैंने सामान खरीदा हुआ है और मैं कहूं कि मैंने गुड्स को यूज किया फॉर पर्सनल पर्पस, ठीक है, और हजार रुपए का, और इस पे पांच परसेंट का आईजीएसटी लगा था, तो जो गुड्स पर्सनल यूज करते हो तो एंट्री पता क्या होता है, drawing to purchase, general entry normally ये होता है, drawing account debit to purchase. लेकिन अब तो GST भी इनकॉर्पोरेट करना पड़ेगा इसमें, तो इसमें कैसे होगा, drawing account debit टू परचेज, और क्योंकि परचेज आपका क्रेडिट हो रहा है तो परचेज के टाइम पे कौन सा GST लगा था ये सोचो, इनपुट। अब इनपुट डेबिट होता है, लेकिन क्योंकि ये परचेज रिवर्स हो गया तो इसलिए हम क्या कर देंगे अब यहाँ पे क्रेडिट कर देंगे, दैट इज इनपुट। तो ये हो गया हमारा एक हजार, सॉरी एक हजार परचेज, और रेट मान लेते हैं कि हमारा दस परसेंट है तो सौ रुपए, और ये हो गया ग्यारह सौ। सेम ऐसे कब कब रिवर्स हो सकता है, आप फ्री सैंपल में गुड्स दोगे तब हो जाएगा, जब आप गुड्स से कोई एसेट्स बनाओगे तब हो जाएगा, जब आपका लॉस बाय फायर हो जाएगा। आपने देखा पहले जो आपने देखा था गुड्स यूज वाला पूरा टॉपिक एडजस्टमेंट किया था, तो अगर वहाँ GST इन्वॉल्व है तो हर किसी में GST इनपुट इनपुट क्रेडिट के साथ जाएगा। यानी अब जो हम ड्राइंग माइनस करेंगे ऐसे सिचुएशन में तो हजार रुपए माइनस नहीं करेंगे कैपिटल से, हम ड्राइंग माइनस करेंगे टोटल ग्यारह सौ रुपए कैपिटल से माइनस, समझे? तो वो जब हम क्वेश्चन देखेंगे प्रॉपर इंप्लीमेशन कैसे होगा तो वहाँ तक हम देखेंगे। यहाँ तक क्लियर हो रहा है आपको? ठीक है। अब हमारा एक रहता है सेट ऑफ GST, पहले यहाँ तक देख लीजिए पूरा क्लियर है। तो एक बार जिस जिसको नोट करना है, क्योंकि नोटिंग में भी आपका टाइम जाएगा, तो आप फटाफट से नोट कर लीजिए ये सारा।